Hello student, this is Abhishek here और स्वागत है आपका हमारे चैनल study Class पे। तो जैसा कि आप सब थंबनेल में देख पा रहे हैं कि यह प्रथम वर्ष का विषय, दूसरा विषय 802 प्रश्न पत्र क्रमांक, जी हाँ, जो कि है समसामयिक भारतीय समाज में शिक्षा का प्रश्न पत्र क्रमांक 2023 का। जी हाँ, यह 2023 में आया हुआ प्रश्न पत्र है, ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है जो 2023 में पूछा गया था। तो इसको देखकर आपको आइडिया लग जाएगा कि आपकी जो 15 तारीख को परीक्षा होने वाली है, ठीक है, और ये जो आपकी परीक्षा होगी समसामयिक भारतीय समाज की शिक्षा में, उसमें कैसे क्वेश्चन आते हैं, किस प्रकार के आते हैं, आप पूरी तरह से समझ पाएंगे। तो चलिए बात करते हैं और देखते हैं। तो अभी आप पहला क्वेश्चन पेपर देख के आए हो तो आपको पहला तो आइडिया हो ही गया होगा, बाल्यावस्था बाल विकास देखकर आए हो कि किस प्रकार से होता है। क्वेश्चन पेपर का यहाँ पर कोड लिखा होता है, यहाँ पर आप प्रथम वर्ष लिखा हुआ देख सकते हैं आप, है ना, ये आप देख पाओगे। साथ ही साथ आपको देखने मिलेगा कि यहाँ पर सब्जेक्ट का नाम लिखा हुआ है, दोनों इसमें लिखा हुआ है, हिंदी वर्जन इंग्लिश वर्जन। फिर टाइम जो है थ्री आवर्स का समय और सत्तर मार्क्स का पेपर ये लिखा हुआ है। और जनरल इंस्ट्रक्शन जो आप पहले भी मैंने बता चुका हूं बाल्यावस्था विकास वाले पेपर में भी किस प्रकार से जनरल इंस्ट्रक्शन मिलते हैं कि भाई सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, प्रश्न क्रमांक एक से तीन तक वस्तुनिष्ठ है और वस्तुनिष्ठ को हमेशा भाई प्रथम पृष्ठ पर ही लिखते हैं, फ्रंट पेज पे लिखा जाता है। फिर चार से दस तक जो है अति लघु उत्तर, वेरी शॉर्ट, तो उनकी शब्द सीमा तीस शब्द, यानी दो मास के लिए तीस शब्द, ठीक है, दो मास के लिए। फिर पचहत्तर शब्द, ये तीन मास के लिए। फिर उसके बाद एक सौ बीस शब्द चार मास के लिए। उसके बाद डेढ़ सौ शब्द, ये पांच मास के लिए। याद रखिएगा, बहुत सारे लोग आपको बोलेंगे कि सिर्फ कॉपी भर के आ जाओ नंबर मिल जाएगा। भाई कॉपी भरने से नंबर नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ पर शब्द सीमा दी यही है, शब्द सीमा का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर शब्द सीमा में लिखना ही नहीं होता तो फिर उसके ये नियम कानून इतना छाप के देने का मतलब क्या होता। तो याद रखिएगा, सिर्फ पास नहीं होना है, अच्छा स्कोर करने के लिए पूरे नियम फॉलो करने हैं आपको, ठीक है। चलो तो आगे बढ़े, डायरेक्ट क्वेश्चन पेपर पर बढ़ते हैं, है ना, सीधा पढ़ते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे। तो यहाँ ऑब्जेक्टिव में देखो, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2025 की क्या समस्याएं थी, क्या क्या प्रॉब्लम थी, तो ये सब उपरोक्त सभी। फिर कार्य के बाद शिक्षक का मुख्य दायित्व क्या होता है, कार्य के बाद शिक्षक का मुख्य दायित्व क्या होता है भाई, कार्य का मूल्यांकन करना, कार्य के प्रति सजगता रखना, ये सारी मीन्स ऑप्शन आपको चुनना है। तो ये आप ध्यान रखिए, थोड़ा सर्च कीजिए, वैसे तो आपको कोर्स में मिल जाएगा, अगर आपने कोर्स परचेस किया तो वहां पर आपको मिल जाएगा ये सोल्यूशन भी। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटी स्थित है कहां पर, नई दिल्ली। भारत में जाति का आधार क्या होता है, जन्म। भारत में जाति का आधार जन्म ही होता है। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम कब पारित हुआ, तो ये पारित हुआ 2009, 2007, 2011, 2020। कब पारित हुआ, 2009। फिर आप देखिएगा यही को इन्हीं प्रश्नों को इंग्लिश में भी यहाँ पर दिया हुआ है, तो अगर किसी को इंग्लिश हिंदी में दिक्कत होती है तो दोनों वर्जन आप देख पाएंगे। फिर देखिए National Council of Teacher Education NCT कहां पर स्थित है, वो जो अंग्रेजी में अभी हमने जस्ट पढ़ा था, ठीक है। आगे बढ़े, हिंदी का बात कर ली तो अब अंग्रेजी की बात नहीं करते हैं। यहाँ पर देखें खाली स्थान भी दिया हुआ है, अब खाली स्थान दिया है लेकिन साथ में इसके ऑप्शंस भी दिए हुए हैं, ऑब्जेक्टिव भी यहाँ पर दिए हुए हैं, मतलब दो में से एक चुन लीजिए कि जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम किस सन से लागू हुआ, 2001 से लागू हुआ, उन्नीस सौ चौरानवे से लागू हुआ, भर दीजिए। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पैंतालीस से उन्नीस सौ पचास, भर दीजिए। संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। विद्यालयों में पोर्टफोलियो का संबंध किस चीज से होता है, विद्यार्थियों से, अध्यापकों से।
केंद्रीय शिक्षा परामर्श मंडल सी ए बी ई की स्थापना, कैब की स्थापना कब हुई थी, कौन से वर्ष में हुई थी? ठीक, उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ पैंतीस, ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ पैंतीस हुआ वैसे तो उत्तर सही इसका उन्नीस सौ पैंतीस ही है, ठीक है, फिर भी आप सर्च कर लेना। सामाजिक स्तरीकरण का जैविक आधार क्या है भाई, व्यवसाय या लिंग? सामाजिक स्तरीकरण का जैविक आधार लिंग है, ठीक। तो ये चीजें आपको सिर्फ इंग्लिश में मिल जाएंगी, थोड़ा खाली स्थान में फायदा हो जाता है कि ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये आया हुआ दो हज़ार तेईस का पेपर बता रहा हूं, एक वाक्य में पूछा है वैश्वीकरण की कोई दो लाभ विशेषताएं लिखिए, फिर एफ एल एन का पूरा नाम लिखिए, फुल फॉर्म लिखिए। मध्य प्रदेश में राज्य शिक्षा संस्थान कहां स्थित है, ये एक वाक्य में या फिर एक शब्द में दे सकते उत्तर। आधुनिकीकरण का शाब्दिक अर्थ लिखिए। फिर भारत में स्कूल चलो अभियान कब शुरू हुआ था, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं एक वाक्य में, एक शब्द में। ये पीवाईक्यू है, यहां से कई प्रश्न आ सकते हैं। यहां से जनरल आइडिया ले लो और इन प्रश्नों को हल कर रखो कि यहां से बीस तीस परसेंट तो पक्का आ जाता है इसी क्वेश्चन पेपर से, ठीक है। चलो तो आगे बढ़े, आगे बढ़े यहाँ पर। अब यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बाद यहाँ पे दो मार्क्स वाले क्वेश्चन शुरू हो गए। दो मार्क्स वाले क्वेश्चन में कोई ऑप्शन नहीं मिलता, याद रखिएगा। तीन मार्क्स वाले में और में मिलता है कि ऊपर वाला कीजिए या नीचे वाला सॉल्व। जैसे यहाँ देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना लिखिए, preamble of the constitution, equality, freedom, fraternity, secularism, है ना, वो जो है न्याय, समता, ये सब। लोकतंत्र में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए, चेतनशील बुद्धिजीविता से क्या तात्पर्य है, what is the meaning of conscious mind, ठीक है। फिर शिक्षा के अवसरों की समानता से क्या आशा है, है ना, इक्वालिटी ऑफ एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज। फिर सामाजिक स्तरीकरण की कोई एक परिभाषा लिखिए। तो ये इस प्रकार के क्वेश्चन आए थे। फिर आगे बात करें तो अब यहां पर आपको देखोगे ये भी टू मार्क्स का, सामाजिक परिवर्तन का अर्थ एवं कोई दो विशेषता लिखिए। सामाजिक परिवर्तन क्या होता है, उसकी विशेषताएं क्या होती हैं। इसका गेस पेपर का क्वेश्चन, मतलब क्या क्वेश्चंस हर यूनिट से आ सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, वो गेस क्वेश्चन मॉडल प्रश्न पत्र मैंने बना दिया है, उसका वीडियो भी अपलोड किया हुआ, आप देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर। फिर शिक्षा के सार्वजनिकरण से आप क्या अभिप्राय है, अब यहां से आपको ऑप्शन मिलेंगे, इसके बाद से दस के बाद से ऑप्शन मिलना शुरू हो जाएंगे। शिक्षा के सार्वजनिकरण से क्या अभिप्राय है, क्या समझते हैं आप। अब यहां पर ऑप्शन में देखो, समाज का अर्थ एवं परिभाषा लिखिए, समाज का अर्थ क्या होता है उसकी परिभाषा लिखिए। फिर समाज की आवश्यकता एवं महत्व पर प्रकाश डालिए, समाज की अर्थ या तो ऊपर वाला सॉल्व कीजिए तो नीचे वाला। फिर देखिए अगला, प्रारंभिक स्तर पर राष्ट्रीय बालिका शिक्षा परियोजना, है ना, प्रारंभिक स्तर पर राष्ट्रीय बालिका शिक्षा परियोजना का कार्यक्षेत्र अथवा इसका उद्देश्य स्पष्ट कीजिए। अब इसके और में सवाल पूछा गया, ये था उसके ऊपर वाला। अब देखिए तेरह नंबर का प्रश्न, प्रारंभिक शिक्षा के मुख्य उद्देश्य तथा इसकी आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। इसके अथवा में भाई आ चुका है। अब आप देखोगे यहां पर प्रश्न क्या है कि वैश्वीकरण की विशेषताओं अथवा लाभों का वर्णन कीजिए, है? वैश्वीकरण की विशेषताओं का वर्णन कीजिए या फिर वैश्वीकरण के लाभों का वर्णन कीजिए और में। फिर प्रारंभिक शिक्षा के मुख्य उद्देश्य बतलाइए या फिर और में उसकी आवश्यकता बतलाइए। ये दोनों और और में क्वेश्चन दिया हुआ है, ऊपर नीचे नहीं दिया है, एक ही क्वेश्चन में आधा आधा दिया है, ध्यान रखना। ये देखो और और समझ पाना, कई लोग समझ नहीं पाते प्रश्न पत्र को भी, तो ये समझना जरूरी है।
आगे बढ़े, ये देखिए, समानता के अवसर उन्नयन के मुख्य उपायों का उल्लेख कीजिए। फिर शैक्षिक अवसरों की समानता की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए और यथार्थों में। जिला शिक्षा अधिकारी के कार्यों का उल्लेख कीजिए। स्थानीय स्तर पर शिक्षा प्रशासन की मुख्य समस्या क्या है? स्थानीय स्तर पर यानी लोकल लेवल पर शिक्षा प्रशासन जो रहता है, यानी एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन में क्या क्या प्रॉब्लम आती है, शिक्षा को सुधारने में क्या प्रॉब्लम आती है लोकल लेवल पर, वो बतलाइए। फिर देखिए अगला कि भारतीय समाज की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, जी हाँ, भारतीय समाज की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि अथवा समकालीन भारतीय समाज की मुख्य विशेषताओं का विवेचना कीजिए, उसके बारे में बतलाइए। फिर लोकतंत्रीय व्यवस्था के गुणों अथवा आदर्शों का विवेचना कीजिए। इन सब प्रश्नों के उत्तर आपको हमारे कोर्स में मिलेंगे, तो कोर्स परचेस किया है तो वहां नोट्स में सब मिल जाएगा। सामाजिक बदलावकर्ता के रूप में शिक्षक के कार्यों का वर्णन कीजिए। समाज में जो बदलाव आता है उसके रूप में एक शिक्षक का वर्णन कीजिए कि शिक्षक कैसे समाज में बदलाव लाता है, और शिक्षकों के गुणों पर प्रकाश डालिए, शिक्षक का क्या गुण होते हैं, क्या खास होते हैं, ये और में आता है। फिर देखिए अब ये लास्ट क्वेश्चन कि प्रारंभिक शिक्षा में अपव्यय तथा अवरोधन के कारणों अथवा उपायों का वर्णन कीजिए। या तो पहले प्रारंभिक शिक्षा का अपव्यय तथा अवरोधन के कारण का वर्णन कीजिए या फिर उसके उपायों का वर्णन कीजिए, और में वही दे दिया गया है। लास्ट, शिक्षा के प्रभावी कारक के रूप में राज्य की भूमिका स्पष्ट कीजिए अथवा एनसीईआरटी का संक्षिप्त परिचय और कार्य लिखिए, प्रमुख कार्य एनसीईआरटी क्या है, एनसीईआरटी क्या करता है, ठीक है। तो ये हो गए भाई प्रश्न उत्तर। ये आपको टोटल ये आपका क्वेश्चन पेपर है 2023 का, ये प्रश्न पत्र आपको पूछा गया था, तो ये आपको ध्यान में रखना है। ऐसे ही प्रश्न आपको आते हैं। पहले तो आप तैयारी करने के लिए इन प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व कर लीजिए, नोट्स में सब कुछ मिल जाएगा, कोर्स परचेस कर लीजिए। कोर्स परचेस नहीं किया है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके कोर्स परचेस कर सकते हैं, आपको कोर्स की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये था भाई वीडियो 2023 के आप क्वेश्चन पेपर को लेकर, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के शेयर कर दीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप तक पहुंचा दीजिए, ठीक है। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिए। प्लेलिस्ट चेक करेंगे तो सारे गेस्ट पेपर, 2022 का क्वेश्चन पेपर, फिर मॉडल प्रश्न पत्र, इन सब के वीडियो मिल जाएंगे और वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे आपको, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक ले देखते रहिए हमारा चैनल study Class.